नमस्कार फ्रेंड्स, यदि आप 2023 के अंदर कुल्लू manali जा करके लाइव snowfall का जबरदस्त आनंद उठाना चाहते हैं तो ytbharat के इस वीडियो पर बने रहिएगा लास्ट तक। मैं आपको आज के इस वीडियो में कुल्लू और manali का 5 नाइट 6 डेज का टूर पैकेज बताने वाला हूं। कॉस्ट बहुत ही कम रखी है और एक ऐसी वेरीफाइड Travel Company आपके लिए टूर पैकेज लेकर के आ गई है जो दिल्ली में सबसे पुरानी Travel Companies में से एक है, जैसी रजिस्टर्ड है, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करती है, किसी भी तरह से आपका पैसा खराब होने की कोई भी संभावना नहीं है। एक्सपीरियंस ज़बरदस्त होगा, होटल आपको अच्छे प्रोवाइड किए जा रहे हैं और अगर आप इसमें कोई भी चेंजेस कराना चाहते हैं तो Travel Company आपकी चेंजेस कर देगी, आपके अकॉर्डिंग वो चलेगी। कॉस्ट उसके अंदर ज्यादा या कम आपकी हो सकती है। जनवरी 2023 से लेकर के 15 अप्रैल 2023 के बीच में इस टूर पैकेज की वैलिडिटी होने वाली है। तो देर किस बात की, डे वाइज आइटनरी बताना स्टार्ट करता हूं। डे वन पर दोस्तों आप निकलने वाले हैं दिल्ली से। दिल्ली से वॉल्वो बस में बैठ करके जाओगे। वॉल्वो बस की मैं क्या बताऊं, जब भी दिल्ली से, मैं तो हर साल दो बार वॉल्वो बस में बैठ करके manali जाता हूं। सेमी स्लीपर दोस्तों बसें होती हैं, बहुत ही लग्जरी बसें होती हैं। सेमी स्लीपर का मतलब ऐसे पीछे करोगे ना तो पीछे आप आराम से आधा लेट करके जा सकते हो। कंबल आपको प्रोवाइड कर दिया जाएंगे क्योंकि सर्दियों के दिन आ रहे हैं। वाटर बॉटल भी आपको दी जाएगी। मल्टी एक्सल होता है, लेवल अलग अलग होते हैं, धचके आपको लगने नहीं देती है। इसके साथ साथ जब आप दिल्ली से स्टार्ट करोगे अपनी जर्नी को तो दो पिकअप पॉइंट होते हैं, आर के आश्रम मेट्रो स्टेशन, ये तो आपका है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के पास, और दूसरा है आपका मजनू का टीला जो है आपका कश्मीरी गेट। आप अगर आपने सुना हो बस अड्डा, तो कश्मीरी गेट बस अड्डा दिल्ली में बहुत फेमस है, नॉर्थ कैंपस दिल्ली के पास है। यहाँ पर आप आकर के अपनी बस को पिकअप कर सकते हैं। लगभग साढ़े पाँच बजे के आसपास आपकी वॉल्वो बस आपको पिकअप करेगी और 11 से 12 घंटे में साढ़े पाँच सौ किलोमीटर की जर्नी तय करते हुए अगले दिन यानी कि डे टू पर आप पहुंच जाएंगे manali. दोस्तों रूट मैं आपको बताता हूं, दिल्ली से चल करके करनाल बाईपास आप पहुंचोगे, सोनीपत, पानीपत, चंडीगढ़, अंबाला, मंडी, कुल्लू और फिर manali आप पहुंचोगे डे टू पर। डे टू के बारे में बात कर लेते हैं। डे टू यानी कि manali पहुंचने से पहले जब आपकी बस कुल्लू पहुंच जाए तो आपको एक टैक्सी का ड्राइवर का नंबर दिया जाएगा। उस टैक्सी ड्राइवर पे कॉल करिए, उसको बता दीजिए कि आप कुल्लू पहुंच गए हैं और manali आपकी बस कुछ ही समय में पहुंचने वाली है। वो आइडिया लगा लेगा, टेंटेटिव टाइम लगा लेगा और उसके अकॉर्डिंग वो वहां पर जाकर के खड़ा हो जाएगा आपको पिकअप करने के लिए। manali के प्राइवेट वॉल्वो बस स्टैंड से पिकअप करके वो आपको ड्रॉप करेगा आपके होटल तक। होटल में जाकर के चेक इन करिए। चेक इन करने के बाद थोड़ी देर आराम फरमाइए, ब्रेकफास्ट करना है ब्रेकफास्ट कर लीजिए। इस दिन आपका ब्रेकफास्ट होने वाला है पेड बेसिस पे, क्योंकि आपकी 3 ब्रेकफास्ट और 3 डिनर इसमें इंक्लूडेड है। लंच इंक्लूड नहीं होता है किसी भी ट्रैवल पैकेज के अंदर, क्योंकि लंच टाइम में आप होटल से हमेशा बाहर रहते हैं तो पॉसिबल नहीं है कि आपको लंच टाइम प्रोवाइड किया जाए। ब्रेकफास्ट मिलेगा, लंच मिलेगा, ज़बरदस्त मिलेगा। दोस्तों अब आपका चेक इन हो चुका है, ब्रेकफास्ट हो चुका है। 2 से 3 बजे के बीच में आपको ड्राइवर का आपको कॉल आएगा। कॉल करके वो आपको पिकअप करेगा और पिकअप करने के बाद आपका लोकल साइट सीइंग स्टार्ट हो जाएगा, जो 3 से 4 घंटे के बीच में आपका होता है। manali के माल रोड से 5-7 किलोमीटर के दायरे में ही आपका लोकल साइट सीइंग होता है, जिसमें आप Hidimba Devi temple, Van Vihar, club house, Tibetan monastery, Tibetan temple, Vashisht temple भी अगर हो सके तो वो कवर करवा देंगे। ये सब घूमने में लगभग 3 से 4 घंटे लग जाएगा।
हर पिकनिक स्पॉट के बाहर गाड़ी आपको ड्रॉप कर देगी। उसके बाद थोड़ा सा 10-20 रुपए आपका एंट्री फीस होगा क्लब हाउस और वन विहार के अंदर जा करके वहां पर एंट्री करिए। अपनी ऑन कॉस्ट पे बहुत सारी एक्टिविटीज हैं वहां पर जो आप कर सकते हैं, खेल भी सकते हैं, रिवर क्रॉसिंग भी कर सकते हैं। एक बार आप जाओगे ना तो मज़ा आ जाएगा, मैं आपको दिखाना नहीं चाह रहा हूँ, इतना ज़बरदस्त एक्सपीरियंस होता है वहाँ पे आप जा करके करो, जो आपको रिवर बहती हुई दिखाई देगी ना क्लब हाउस वन विहार में, आपको मज़ा ही आ जाएगा। क्या एक्सपीरियंस होता है वो अलग ही। और 1530 में जो हिडिंबा देवी टेम्पल मंदिर बना हुआ है वहाँ पे आप दर्शन कर लो। वशिष्ठ टेम्पल जाओ जहाँ पे दुनिया का सबसे हॉट सल्फर स्प्रिंग वाटर आपको देखने को मिलेगा, दर्शन भी करिए। और ये सब करने के बाद लगभग 3 से 4 घंटे में शाम आपको वापस लग जाएगी होटल पहुंचते पहुंचते। होटल में आ जाओ, डिनर करो, आराम फरमाओ, डे टू कंप्लीट हो चुका है। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं डे थ्री के बारे में। बल्ले बल्ले दिन होने वाली है। आप जाओगे solang valley, 15 किलोमीटर दूर है माल रोड से लगभग, और यहाँ पर जो ज़बरदस्त snowfall देखने को मिलती है वो तो भाई मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। हर साल मैं इस snowfall को देखने के लिए manali पहुँचता हूँ। आप मेरे पुराने वीडियोस में देखिए, आपको मेरे दिख जाएंगे solang valley के बहुत सारे नज़ारे। और यहाँ पे स्क्रीन पर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, जब मैं solang valley गया था तो क्या ज़बरदस्त एक्सपीरियंस था, बहुत ज़बरदस्त मज़ा आया। यहाँ पे आप बहुत सारी एक्टिविटी कर सकते हैं। पहुँचने के बाद रोपवे भी लगा हुआ है, रोपवे भी आप कर सकते हैं, टायर राइड कर सकते हैं, फोटोग्राफी आप करवा सकते हैं, हॉर्स राइडिंग भी कर सकते हैं अगर snowfall ना हो। इसके साथ साथ यहाँ पर हमेशा पैराग्लाइडिंग होती रहती है। इसके साथ साथ खाने पीने की सारी सुविधाएं वहाँ पर उपलब्ध हैं। स्कीइंग आप कर सकते हो, याक राइड आप कर सकते हो, बहुत सारी, मुझे तो अभी याद भी नहीं आ रहा इतनी सारी राइड थी वहाँ पर। लेकिन ज़बरदस्त एक बार लाइफ में अगर जाना है ना तो यहाँ solang valley ज़रूर जाना है। snowfall के दिनों में मज़ा ही आ जाएगा आपको। लगभग पूरे दिन का सफ़र होता है। सुबह जो साढ़े नौ दस बजे आप निकलोगे यहाँ से और वापस आप लौटोगे लगभग छः बजे के आसपास आपको हो जाएगा लौटते लौटते। अब दोस्तों बात कर लेते हैं डे फोर के बारे में। इस दिन आप जाओगे manali से वापस कुल्लू और नागर कैसल। नागर कैसल भी आप घूमोगे। कुल्लू अगर आप जाओगे तो रिवर राफ्टिंग कर लेना, अगर आपका मन करे, ज़्यादा ठंड ना लग रही हो, गर्मियों के दिनों में अगर आप जाते हो तो रिवर राफ्टिंग तो करना बनता ही बनता है। ये सब आपको अपनी ऑन कॉस्ट पे करना होगा। इसके साथ साथ पैराग्लाइडिंग अगर आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। नागर कैसल घूमो, कुल्लू शॉल फैक्ट्री घूमो, वैष्णो देवी टेम्पल घूमो। पूरा दिन घूमने के बाद वापस शाम को आपको ड्रॉप कर दिया जाएगा होटल में। ज़बरदस्त दिन ही आपका रहेगा और ओवरनाइट स्टे करिए बड़े आनंद के साथ। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, इसमें एक चीज़ और बताता हूँ मैं, ब्रेकफास्ट आपको भूल रहा हूँ। ब्रेकफास्ट आपका थर्ड डे से स्टार्ट है और थर्ड डे से स्टार्ट होकर के आपका चेकआउट डेट तक आपका ब्रेकफास्ट आपको मिल रहा है। मतलब थ्री ब्रेकफास्ट और थ्री डिनर तो इसके अंदर इंक्लूडेड है ही है आपके। अब दोस्तों बात कर लेते हैं डे फाइव के बारे में। डे फाइव को कैसे अरेंज करना है, थोड़ा सा आपको मैनेज करना पड़ेगा। जल्दी से अपने सामान को पैकअप कर लो, फ्रेश हो जाओ, रेडी हो जाओ, ब्रेकफास्ट करो। लगभग 11 बजे के आसपास चेकआउट मार दो और चेकआउट मारने के बाद लगेज रूम में अपना सामान जाके ड्रॉप करो और बाय वॉक निकलना है निकल सकते हो, या कोई कन्वेंस करके माल रोड चले जाओ। माल रोड जा करके वहाँ के लोकल फूड को ट्राई करो, छोटे छोटे रसगुल्ले मिलते हैं और बस स्टैंड के पीछे एक दुकान है मोमोज़ की, जब मैं जाता हूँ वहाँ पर ज़रूर खाता हूँ। दिल्ली आप पूरे इंडिया में आपको ऐसे मोमोज़ नहीं मिलेंगे, बहुत ज़बरदस्त होते हैं।
जो वहाँ का सरकारी बस स्टैंड है उसके जस्ट पीछे है, आप पता कर लीजिएगा जाइएगा तो मोमोज का एक्सपीरियंस कर सकते हैं। लोकल फूड को ट्राई करिए, लोकल माल रोड अच्छी खासी शॉपिंग आप कर सकते हैं। बार्गेनिंग वहाँ पर काफ़ी होती है, बार्गेनिंग करके आप वहाँ पे ड्रेस को खरीद लीजिए। फैमिली फ्रेंड्स इन सब के लिए मॉन्यूमेंट्स के तौर पर, यादगार के तौर पर। और लगभग तीन बजे के आसपास अपने वापस होटल में आ जाइए। होटल आकर के अपने ड्राइवर को कॉल करिए, पिकअप करेगा, ड्रॉप करेगा manali के वॉलो बस स्टैंड तक फ्री ऑफ कॉस्ट। और उसके बाद वापस अपनी बस को आपको जो नंबर दिया जाएगा वॉलो बस का पिकअप करिए। पिकअप करने के बाद डे सिक्स पर आप ड्रॉप हो जाएंगे दिल्ली, और दिल्ली आपको जो ड्रॉप कर दिया जाएगा वो या तो मजनू का टीला या कश्मीरी गेट आपको ड्रॉप कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये ट्रिप आपका कंप्लीट हो जाता है। इस कॉस्ट में क्या क्या इंक्लूडेड है आपका, दो लोगों के लिए दिल्ली से manali और manali से Delhi semi sleeper Volvo bus की टिकट्स हैं। इसके साथ साथ आपको मैंने पहले बताया ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड है, थ्री ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड है, थ्री डिनर इंक्लूडेड है, वेलकम ड्रिंक ऑन अराइवल जो नॉन अल्कोहलिक होता है वो इसमें पहले से इंक्लूडेड है, जो जीएसटी होता है वो पहले से इसमें आपका इंक्लूडेड है। इसके साथ आपका वन हाफ डे का लोकल साइट सीइंग टूर होगा, वन फुल डे का सोलांग का टूर होगा और वन फुल डे का कुल्लू नागर कैसल का टूर होगा। ये सब आपका होने वाला है और सामने स्क्रीन पर आप देख भी रहे होंगे, मैंने ये सब चीज़ें मेंशन कर दी हैं। आपके होटल क्या-क्या ये लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, अवेलेबिलिटी वैसे चेंज हो जाती है, डिपेंड करता है, लेकिन मैं फिर भी जो मेरे पास आइटनरी आई है जो स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। Tara cottage, Hidimba retreat, Suraj cottage, ये सब आपको मिलेगा या इसे सिमिलर कैटेगरीज के आपको होटल दे दिए जाएंगे। तेरह हजार पाँच सौ रुपये एक कपल की कॉस्ट होने वाली है। और अगर इसमें कोई भी चेंज करना है, इससे अच्छा करवाना है तो आपको इससे अच्छा दे दिया जाएगा, इससे कम ग्रेड का करवाना है इससे कम ग्रेड का आपको दे दिया जाएगा। हनीमून इंक्लूजन लेना है जिसमें कैंडल लाइट डिनर होती है, आपका फ्लावर बेड डेकोरेशन होता है, हनीमून केक होता है, तो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करना आपको वो भी दे दिया जाएगा। तो ये सारी जानकारियां मैंने आपको दे दी हैं। आपको एक ही काम करना है, वीडियो के टाइटल डिस्क्रिप्शन में जाकर के Travel Company को कॉल करना है, पैकेज को जल्दी बुक करवा लेना, सोचते मत रहना क्योंकि सोल्ड आउट हो जाते हैं अच्छे होटलों में, जो आपके रूम्स हैं सोल्ड आउट हो जाते हैं। मुझसे कोई सवाल पूछना है कमेंट करके पूछ लेना। मिलता हूँ ytbharat के इस तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो में। हैप्पी जर्नी इन एडवांस। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।
सब्सक्राइब कीजिए ytbharat चैनल को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में।